यह ओयल पंप है और यहां पर तीन स्क्रू है वन टू थ्री इसे हमें लूज करना होगा यह इसका वाइल पंप बाहर आ गया और यहां पर और रहता है और यहां पर डॉवल है तो आपको सब्का ध्यान रखना है यहां पर यह जो किक साप्ट है यह भी बाहर आ जाएगा इसे को सेफली रक लेना है और इसमें रैचेट रहता हो तो यह भी आपका बाहर आ गया और यहां पर एक वासर होता है जिसको आपको बहुत ही प्यार से बाहर निकाल लेना है ये देखिए ये वासर आपको safely रखना है अब इस side कुछ भी नहीं बचा है इसे हम लोग turn कर लेते हैं दूसरे side ये देखिए यहाँ भी कुछ नहीं है अब हमें इसे split करना है तो इस engine का जो crank soft है ये अब completely free हो गया है इसका connection अब कहीं से भी नहीं है तो अगर आपको check करना है कि आपका crank healthy है या उसके bearings में कोई problem है तो एक method आप ये भी apply कर सकते है इस तरह से आप इसे rotate करके देखिए अगर आपको बहुत ज़्यादा irritating sound मिलता है मतलब कि इसके bearings में problem हा गया है तो ये देखिए मैं अब इसको आपको घुमा गए दिखाता हूँ आपको कुछ sound मिलता होगा ये जो sound है ये bearing का sound है ये ये denote करता है कि इसके bearings में problem आ चुका है और इसका bearing हमें replace करना पड़ेगा इसमें crank का भी काम है इसमें हमें crank का काम करना पड़ेगा तो इस crank को बाहर निकालने के लिए इसके bearings को replace करने के लिए हमें ये complete engine हमें open करना पड़ेगा ये जो engine है इसे हमें split करना पड़ेगा तो सब कुछ तो हमने open कर ही लिया है अब यहां पर eight number का boards आपको दिखेगा तो बस वही open करेंगे और यह engine दो पार्ट में यहां से खुल जाएगा तो हम लोग सबसे पहले सारे boards को lose कर लेते हैं उसके बाद हम लोग इसे split करेंगे तो यहां पर सारा board हमने निकाल लिया है और तीन बड़ा size का हो और बांकी एक size का है तो इस तरह से आप रखेंगे एरेंज करके तो लगाने में कोई polym नहीं होगा आपको एक idea मिल जाता है कि कहां पर किस size का था तो अब यह split होने के लिए तैयार है तो split करने के लिए आपको wooden hammer या plastic hammer का यूज करना है कभी भी metal hammer का आपको यूज नहीं करना है यह देखिए आपको बहुत ही प्यार से हीट करना है यह देखिए split हो गया है तो यह हमारा engine split हो गया है यह देखिए gears कुछ इदार है कुछ उदार है सारा कुछ को हम लोग अच्छे से clean कर लेंगे उसके बाद हम लोग assemble करेंगे new parts को बहुत ही ज्यादा dirty है यह यह देखिए यहां पर है हमारा प्यारा स्कूरू जो की नीचे गिरा था अब इसके सारे बेरिंग्स हम लोग बहर निकालेंगे जितना भी ओरिंग है सब कुछ हम लोग बहर निकाल देंगे यह बाला केसिंग कंप्रेटली इंप्टी हो गया है अब इसे हम लोग क्लीन कर देंगे सिंप्ली दूसरे बाला केसिंग को लाते हैं कहां कहां से आप ओरिंग निकाल रहे हैं यह आपको याद होना चाहिए क्योंकि वहीं पर फिर निव ओर इंग आपको लगाना होगा तो सारा ओर इंग आपको ध्यान देना है कि कहां-कहां से आप निकाल रहे हिं है और इंग पर । youר पिर कोछ सब आपको याद रखना है अब आते हैं मों दूसरे casing में यहां भी जितना oyl सब कुछ हम लोग रिमूब कर लेंगे बहुत ही प्यार से यह देखिए बाहर आ गया कि यह देखिए यह भी बाहर आ गया और यह सब जब आप काम करें तो आप गलब्स का यूज़ करें मुझे तो कैमरा ओपरेट करना पड़ता है तो थोरा सा प्रॉल्म हो जाता है गलब्स से और फिर भी मैं अपने हाथ को क्लीन रखता हूं क्योंकि बहुत देर तक अगर ओइल के कॉंटेक्ट में आपका इस्किन आएगा तो इचिंग होने लगता है तो इस बात का आपको ध्यान देना है आप गलब्स का यूज़ कीज़े तो कि यह बाहर आगया यह बेरिंग भी तो सारा बेरिंग और वायल सिल बाहर निकल गया है अब सारे केसिंग को सारे पार्ट को हम लोगों को अच्छे से क्लीन कर लेना है और यहां पर एक निडल स्पेसल बेरिंग होता है इसे मैं बाहर नहीं निकाल रहा हूं क्योंकि अभी मुझे देखना है कि यह स्टॉक में मिलेगा की नहीं जेनरली लोग इसे चेंज नहीं करते हैं और यह जल्दी खराब भी नहीं होता है और यह भी अच्छे कंडिशन म हम लोग और अगर नहीं मिलेगा तो यहीं काम करेगा तो सब कुछ को मैं अच्छे से क्लीन कर लेता हूं और उसके बाद हम लोग अच्छे से इसे प्यार से एसेंबल करेंगे एक एक चीज बहुत ही अच्छे से तो दोस्तों मेरा यहीं कोसिस रहता है कि हर एक चीज को मैं complete detail में आपको समझाओं एक टूल, एक एक पार्ट, एक एक प्रोसेस, एक एक स्टेप, सब कुछ मैं आपको detail में बताओं, ताकि जब आप खुद से इस पे काम करें, तो क्या-क्या problem आएगा, उसे कैसे solve करना है, सारा कुछ आपको पता हो, यहाँ पे एक सबसे बरा o-ring रहता है, यह देखे, इस o-ring को आपको हटा लेना है, और एक bearing यहाँ पे रहता है, और अंदर में oil seal रहता है, दोनों को हम लोगों को remove कर लेना है, कर दोनों को आपको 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 कि यहां पर अंदर में को इसे भी हमें निकालना होगा यह देखिए यह भी पहार निकल गिया